नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant सरकार की 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति को राज्यपाल ने लौटाया। राज्यपाल रमेश बैस ने 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति से संबंधित विधेयक को राज्य सरकार को वापस लौटा दिया है। उन्होंने विधानसभा के विशेष सत्र में पारित संबंधित विधेयक Jharkhand स्थानीय व्यक्तियों की परिभाषा और परिणामी सामाजिक, संस्कृति और अन्य लाभों को ऐसे स्थानीय व्यक्तियों तक विस्तारित करने के विधेयक 2022 की पुनर्समीक्षा करने को कहा है। विधेयक लौटाते हुए राज्यपाल ने कहा है कि राज्य सरकार इस विधेयक की वैधानिकता की गंभीरतापूर्वक समीक्षा करे कि यह संविधान के प्राविधानों एवं सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुरूप हो। उनके अनुसार जब राज्य विधानसभा को यह शक्ति ही प्राप्त नहीं है कि वे ऐसे मामलों में कोई विधेयक पारित नहीं कर सकती है, तो इस विधेयक को वैधानिकता पर गंभीर प्रश्न उठता है। राज्यपाल ने संविधान के अनुच्छेद 16 के तीन का हवाला देते हुए कहा है कि मात्र सांसद को यह शक्ति प्राप्त है कि वह विशेष प्राविधान के तहत अनुच्छेद पैंतीस एक के अंतर्गत नियोजन के मामले में किसी भी प्रकार की शर्त लगाए। राज्य विधानमंडल को यह शक्ति प्राप्त नहीं है। Jharkhand के उत्तरी और दक्षिणी भाग में दो अलग अलग सिस्टम की वजह से मौसम और न्यूनतम तापमान में अंतर दिख रहा है। पश्चिमी विक्षोभ की वजह से Jharkhand के उत्तर और उत्तर पश्चिम जिलों में ठंडी हवाओं ने प्रवेश किया है, जिस वजह से पिछले 24 घंटे में पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार जैसे जिलों में न्यूनतम तापमान में चार डिग्री सेल्सियस से छः डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई। वहीं बंगाल की खाड़ी अंडमान सागर के पास बने निम्न दबाव के क्षेत्र की वजह से पूर्वी हवाएं राज्य के दक्षिणी और मध्य भाग तक आ रही है, जिस वजह से पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, मध्य Jharkhand के जिले जैसे Ranchi, बोकारो, गुमला, रामगढ़, हजारीबाग में न्यूनतम तापमान में कोई खास गिरावट नहीं आई है। Jharkhand में हरे रंग के गमछे पर शुरू हुआ विवाद। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने 27 जनवरी को बुढ़ा पहाड़ पर विकास योजनाओं का शुभारंभ किया था। इस दौरान मुख्य सचिव एवं अन्य अधिकारियों को हरे रंग का गमछा पहनने और उन अधिकारियों द्वारा उसे सहर्ष स्वीकार कर लेने पर भारतीय जनता पार्टी ने आपत्ति जताई है। बता दें, हरे रंग के गमछे को झामो का साफा बताते हुए भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता प्रदीप सिन्हा ने कहा है कि बुढ़ा पहाड़ का कार्यक्रम एक सरकारी कार्यक्रम था, कोई झामो का कार्यक्रम नहीं था। लेकिन जिस तरह से राज्य के मुख्य सचिव और अन्य वरिष्ठ अधिकारियों के गले में झामो के हरे रंग का पट्टा डाला गया था, वह ठीक नहीं है।
पारा मेडिकल कर्मियों की बिगड़ी तबीयत, लोबिन हेम्ब्रम ने कहा उचित जगह पर रखेंगे मांग। राजभवन के समक्ष अनुबंधित पारा चिकित्सा कर्मचारी संघ और एनएचएम, एएनएम, जीएनएम अनुबंध कर्मचारी संघ के संयुक्त आह्वान पर धरना प्रदर्शन का रविवार को तेरहवां दिन था। वहीं राजभवन के समक्ष इक्कीस स्वास्थ्यकर्मी छठे दिन भी आमरण अनशन पर बैठे रहे। सेवा स्थायीकरण की एक सूत्री मांग को लेकर आंदोलनरत स्वास्थ्य कर्मियों को लेकर अभी तक राज्य की हेमंत सरकार या स्वास्थ्य विभाग द्वारा सुध नहीं ली गई। स्वास्थ्य मंत्री या स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव या उनका कोई भी प्रतिनिधि आमरण अनशन पर नहीं पहुंचे, जबकि एक के बाद एक लगातार कई नर्सों की तबीयत बिगड़ने पर उन्हें सदर अस्पताल में भर्ती कराया जा रहा है। वहीं सरकार की चुप्पी से आंदोलनरत स्वास्थ्य कर्मियों में रोष व्याप्त है। स्वास्थ्य कर्मियों के आंदोलन को देखते हुए बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम रविवार को आंदोलन स्थल पहुंचे और स्वास्थ्य कर्मियों की मांगों को उचित जगह पहुंचाने का आश्वासन दिया। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर cm Hemant पर दबाव बनाएगी कांग्रेस। हेमंत सोरेन की उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति में दर्ज विसंगतियों का सुधार करने को लेकर कांग्रेस दबाव बनाएगी। बजट सत्र से पूर्व मुख्यमंत्री से विचार मंथन करेंगे। ये बातें चाईबासा परिसदन में कांग्रेस के कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कही है। बंधु तिर्की ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पहले ही एक पत्र भेजा गया है। बंधु तिर्की ने कहा है कि पूरे Jharkhand में सभी जिलों को जमीन का सेटलमेंट समान वर्ष में नहीं हुआ है। ऐसे में स्थानीय नीति के लिए उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को आधार बनाना न्याय संगत नहीं है। इसे लेकर जिला स्तर पर एक जांच कमेटी बनाकर इसकी जिम्मेदारी देवेंद्र चंपिया को अधिकृत किया गया है, जिन्हें इस महत्वपूर्ण विषय पर एक सप्ताह के भीतर एक रिपोर्ट समर्पित करना है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान पर गरमाई राजनीति। राज्यपाल रमेश बैस ने हेमंत सरकार द्वारा विधानसभा से पारित कराए गए उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक को वापस लौटा दिया है। उन्होंने सरकार से इस विधेयक की वैधानिकता की समीक्षा करने को कहा है। राज्यपाल द्वारा विधेयक लौटाए जाने पर राज्य की राजनीति फिर एक बार गरमा गई है। कांग्रेस ने राज्यपाल पर बीजेपी के एजेंडे पर चलने का आरोप लगाया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने राज्यपाल द्वारा विधेयक को वापस लौटाने पर कहा है कि हेमंत सरकार ने राज्य की भोली भाली जनता को ठगने का काम किया था, आज उनकी पोल पट्टी खुल गई है। जबकि झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि यह एक बड़ा मुद्दा है और राज्यपाल द्वारा उठाए गए बिंदुओं की पूरी जानकारी लेकर सोमवार को अपनी पार्टी की बात रखेंगे। Ranchi में पुलिस नक्सली के एनकाउंटर में एक हजार कारतूस के साथ एक वॉकी टॉकी बरामद। राजधानी में नक्सलियों के खिलाफ पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। Ranchi पुलिस ने उग्रवादियों से एनकाउंटर के बाद उनका एक बड़ा कंसाइनमेंट पकड़ा है। कंसाइनमेंट में एक हज़ार से ज़्यादा कारतूस, वॉकी टॉकी और दूसरे सामान शामिल हैं। पुलिस का सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है। मिली जानकारी के अनुसार बुढ़मू के सुमो जंगल में नक्सलियों के द्वारा भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद छुपाकर रखे जाने की सूचना Ranchi एसएसपी किशोर कौशल को मिली थी, जिसके बाद एसपी ने अपने क्विक रिस्पांस टीम के साथ साथ खलारी डीएसपी को नक्सलियों के कंसाइनमेंट का पता लगाने की ज़िम्मेदारी दी थी। दो दिन बाद चालू होगा जमशेदपुर एयरपोर्ट। Jharkhand की राजधानी Ranchi स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट का लोड कम होने वाला है। वर्ष 2023 में दो एयरपोर्ट से विमान सेवा शुरू होने वाली है। बाबा नगरी देवघर में बनकर तैयार एयरपोर्ट से 17 फरवरी से विमान सेवा शुरू हो जाएगी, लेकिन इससे पहले Jharkhand के एक और शहर को एयरपोर्ट की सौगात मिल गई है। Director general of civil aviation ने जमशेदपुर से हवाई सेवा शुरू करने की अनुमति दे दी है। बता दें, जमशेदपुर के सोनारी एयरपोर्ट से विमान सेवा शुरू हो रही है। शुरू में उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर और पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता के लिए विमान भरने लगेंगे। जमशेदपुर से 31 जनवरी 2023 से ही विमान सेवा शुरू हो रही है। खादी के कपड़ों पर बम्पर छूट, 31 जनवरी तक लाभ ले सकेंगे। Jharkhand राज्य खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड खादी कपड़ों पर छूट दे रहा है। 31 जनवरी तक डिस्काउंट का लाभ ले सकेंगे। महात्मा गांधी के अन्य भक्त टाना भक्तों के लिए खादी का चरखा झंडा की बिक्री की जा रही है। ये झंडे 80 से 90 रुपए में मिलते हैं। झंडे पर किसी तरह की कोई छूट नहीं है। तिरंगा झंडा तीन साइज में है। छः सौ रुपये, एक हज़ार रुपये और पंद्रह सौ रुपये के झंडे उपलब्ध हैं। महिला कारीगर तेजी से झंडा बना रही हैं। Jharkhand के लिए विशेष पैकेज की घोषणा करे केंद्र सरकार। एक फरवरी को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आम बजट पेश करेगी। बजट को लेकर हर वर्ग को काफ़ी उम्मीदें हैं। इसे लेकर सभी वर्गों को एक मंच पर लाकर Jharkhand चेंबर भवन में प्री बजट परिचर्चा का आयोजन किया गया। बता दें, हर वर्ग ने अपनी बातें बेबाकी से रखी। अलग अलग वर्गों के लोगों ने कहा है कि 22 साल बाद भी Jharkhand पिछड़ा राज्य है। Jharkhand के लिए विशेष पैकेज की घोषणा होनी चाहिए। सरकार टैक्स के स्लैब को बढ़ाए ताकि अधिक से अधिक लोगों को राहत मिल सके। एमएसएमई के लिए बेहतर नीति लाई जाए। साथ ही व्यापारियों के लिए बीमा, स्वास्थ्य और पेंशन की सुविधा होनी चाहिए। जानुम सिंह सोय के बारे में पीएम मोदी ने की मन की बात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को मन की बात की। मन की बात में पीएम मोदी ने Jharkhand के जानुम सिंह सोय का भी जिक्र किया है। जब से पीएम मोदी ने अपने मन की बात में जानुम सिंह सोय का जिक्र किया है, लोग उनके बारे में जानना चाह रहे हैं। आपको बता दें कि जानुम सिंह सोय Jharkhand के रहने वाले हैं। वह जनजातीय भाषा के विद्वान हैं। भारत सरकार ने अभी अभी उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात में कहा है कि टोटो हो कोई।
कुवी और मांडा जैसी जनजातीय भाषाओं पर काम करने वाले कई महानुभावों को पद्म पुरस्कार मिले हैं। यह हम सभी के लिए गर्व की बात है। ग्यारह फरवरी से रेल रोड चक्का जाम, पाँच राज्यों के पचास जिलों में कल जुलूस। आदिवासी सेंगेल अभियान ने मरांग बुरु को बचाने और आदिवासियों को सरना धर्म कोड दिलाने के लिए बड़े आंदोलन का ऐलान कर दिया है। सेंगेल प्रमुख सालखन मुर्मू ने कहा है कि ग्यारह फरवरी से अनिश्चितकालीन रेल रोड चक्का जाम किया जाएगा। पूर्व सांसद श्री मुर्मू ने रविवार को संताल परगना जामताड़ा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद प्रेस विज्ञप्ति जारी कर यह जानकारी दी है। सालखन मुर्मू ने कहा है कि इससे पहले 30 जनवरी को Jharkhand, पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा एवं असम के लगभग 50 जिला मुख्यालयों पर मरांग बुरु को बचाने के लिए और वर्ष 2023 में सरना धर्म कोड को मान्यता दिलाने की मांग के समर्थन में मशाल जुलूस निकाला जाएगा। राष्ट्रपति को इस संबंध में ज्ञापन भी सौंपा जाएगा। आम जनता के लिए 31 जनवरी से खुलेगा राजभवन उद्यान। राजभवन उद्यान को आम लोगों के लिए 31 जनवरी से 7 फरवरी तक खोला जा रहा है। कोई भी व्यक्ति उद्यान का दीदार कर सकता है। प्रवेश गेट नंबर दो से होगा। उद्यान दिन के 10 से दोपहर तीन बजे तक खुला रहेगा। आम लोगों का प्रवेश सुबह 10 से दिन के एक बजे तक होगा। प्रवेश करने से पहले प्रत्येक व्यक्ति को सुरक्षा जांच से गुजरना होगा। प्रवेश करने वाले व्यक्ति को अपना पहचान पत्र साथ रखना होगा। स्कूल कॉलेजों के विद्यार्थी समूह में भी राजभवन उद्यान का दीदार कर सकते हैं। इनामी माओवादी दुर्योधन के सरेंडर से संगठन को झटका। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के शीर्ष माओवादी मिथिलेश दा उर्फ दुर्योधन महतो उर्फ अवधेश अपनी पत्नी ननकी कोड़ा उर्फ सुजाता के साथ सरेंडर करने के बाद 25 लाख के इनामी माओवादी निर्भय उर्फ बीरसेन उर्फ रघुनाथ हेम्ब्रम को उत्तरी छोटा नागपुर जोनल कमेटी के अंतर्गत जिलगा सब जोनल का जिम्मा मिला है। माओवादी निर्भया उर्फ बीरसेन संगठन में सैक का सदस्य है। वह गिरिडीह के डुमरी थाना क्षेत्र के जरीडीह गांव के रहने वाला है। बता दें, सिर्फ माओवादी मिथिलेश दा उर्फ दुर्योधन महतो कोरोना और मलेरिया से पीड़ित था। कई बार संगठन को सूचित कर उचित इलाज के लिए गुहार लगाया था, लेकिन संगठन की ओर से ध्यान नहीं दिए जाने पर वह नाराज था। दूसरी ओर बढ़ती उम्र भी मिथिलेश पर भारी पड़ रहा था। इतना ही नहीं, पारिवारिक दबाव भी था। गुमला डीसी खेल और खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने में जुटे। गुमला डीसी सुशांत गौरव गुमला जिले में खेल एवं खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं। इसके लिए खिलाड़ियों को खेल सामग्री उपलब्ध कराने के अलावा खेल ग्राउंड को भी बेहतर किया जा रहा है। इसी के तहत डीसी ने चंदाली में 50 बेड वाले बालिका फुटबॉल केंद्र बनाने की योजना तैयार की है। इसके लिए उन्होंने खेल पदाधिकारी से प्रस्ताव की मांग की है। साथ ही इंडोर स्टेडियम में बैडमिंटन खिलाड़ियों के लिए 25 बेड वाले आवासीय केंद्र निर्माण करने के विषय में राज्य से प्रस्ताव की स्वीकृति प्राप्त करने के लिए जिला खेल पदाधिकारी को निर्देश दिया है।
क्रिकेट खेल को बढ़ावा देने के उद्देश्य से खेल बैंक में क्रिकेट से संबंधित कई खेल सामग्रियों का क्रय किया जा चुका है। रामगढ़ उपचुनाव से पूर्व छिन्नमस्तिके मां की शरण में बीजेपी। भारतीय जनता पार्टी के Jharkhand प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश रविवार को प्रसिद्ध सिद्धिपीठ रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने मां छिन्नमस्तिका मां की पूजा अर्चना किया, साथ ही नारियल बलि देकर रक्षा सूत्र बनवाया। पूजा अर्चना मंदिर के वरिष्ठ पुजारी असीम पांडा ने विधिवत रूप से पूजा अर्चना कराया। इस दौरान उन्होंने मां के दरबार में राज्य और देश की खुशहाली की कामना की। वहीं रामगढ़ उपचुनाव को लेकर कहा है कि पार्टी चुनाव को लेकर पूरी तरह से तैयार है। बाबा वैद्यनाथ की शरण में बाबा रामदेव। गिरिडीह के पारसनाथ से लौटने के क्रम में योग गुरु बाबा रामदेव देवघर के बाबा वैद्यनाथ मंदिर पहुंचे। बाबा वैद्यनाथ की पूजा अर्चना कर बाबा का आशीर्वाद लिया। प्रशासनिक भवन में स्टेट पुरोहित श्रीनाथ पंडित की अगुवाई में पांच वैदिक पुरोहितों द्वारा मंत्रोच्चारण के साथ उन्हें संकल्प कराया गया। इसके बाद योग गुरु ने द्वादश ज्योतिर्लिंग का जलाभिषेक किया। मौके पर डीसी सह मंदिर प्रशासक मंजूनाथ भजंत्री ने योग गुरु का स्वागत बुक्के देकर किया। साथ ही उन्होंने पूजा के बाद बाबा रामदेव को भेंट स्वरूप स्मृति चिन्ह और बाबा मंदिर का प्रसाद प्रदान किया। पूजा कर वापस लौटने के दौरान पत्रकारों से बात करते हुए बाबा रामदेव ने कहा है कि भारत को अपने देश की संविधान, सनातन धर्म एवं योग के माध्यम से विश्व गुरु बनाएंगे। कहा है कि योग के माध्यम से जहां लोग सशक्त होंगे वहीं देश भी जल्द ही विश्व गुरु भी बनेगा। 30 जनवरी को cm Hemant सरायकेला में लोगों को करेंगे संबोधित। Jharkhand की Hemant सरकार द्वारा चलाए जा रहे खतियानी जोहार यात्रा 30 जनवरी को सरायकेला में आयोजित किया जाएगा। कार्यक्रम में cm Hemant सोरेन, आदिवासी कल्याण मंत्री चंपई सोरेन सहित सरकार के कई मंत्री शामिल होंगे। कार्यक्रम की तैयारी को लेकर डीसी अरवा राजकमल, एसपी आनंद प्रकाश सहित अन्य पदाधिकारी ने संभावित कार्यस्थल का निरीक्षण कर जायजा लिया है। उधार पर चल रहे Jharkhand के आंगनबाड़ी केंद्र। Jharkhand के ज़्यादातर आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन उधार पर हो रहा है। इस कारण आंगनबाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आंगनबाड़ी कर्मियों का कहना है कि मुश्किल से आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन हो रहा है। बता दें, राज्य में करीब पचहत्तर हजार आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका कार्यरत हैं। नई नियमावली के तहत इनके मानदेय में हर महीने बढ़ोतरी की स्वीकृति मुख्यमंत्री के द्वारा कर दी गई है, लेकिन इसके बावजूद भी आंगनबाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं की परेशानी कम नहीं हो रही है। इसका मुख्य कारण यह है कि राज्य के समाज एवं कल्याण विभाग से इसे मिलने वाली सुविधाओं को सही तरीके से संचालन नहीं किया जा रहा है।
अप्रैल से शुरू होगी मिड डे मील के चावल की स्कूल स्टेप डिलीवरी। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में मिड डे मील के चावल की स्कूल स्टेप डिलीवरी अब अप्रैल 2023 से शुरू होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिला के उपायुक्त को निर्देश दे दिया है। बता दें कि राज्य सरकार ने प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना के तहत विद्यालयों तक स्कूल स्टेप डिलीवरी के माध्यम से चावल उपलब्ध कराने के लिए सक्षम एजेंसी के चयन का निर्देश दिया था। जनवरी से ही चयनित एजेंसी के माध्यम से प्रखंड के गोदाम से विद्यालय तक चावल पहुंचाने की व्यवस्था सुनिश्चित की जानी थी। धन्यवाद।